हेलो गाइज, आप देख रहे हैं SK11 expert का यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको तस्मेनिया वर्सेस क्वींसलैंड के बीच में ऑस्ट्रेलियन डोमेस्टिक वनडे कप से 12th मैच जो आपको कल अर्ली मॉर्निंग में खेला जाता दिखने वाला है। इस मैच के बारे में हम एकदम अच्छे से डिटेल में बात करने वाले हैं। इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट के लिए हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप हमारे Telegram Channel पर दो तरीके से ज्वाइन करते कर सकते हैं। सबसे पहला, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। और बाई चांस अगर वो लिंक काम नहीं करता है, फिर आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा विदाउट स्पेस। उसके बाद आपको हमारा ओरिजिनल Telegram Channel मिल जाएगा, जिसमें ऑलरेडी सैंतीस सौ के लगभग लोग ज्वाइन हैं, तो आपको भी उसी चैनल में ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा कुछ फेक चैनल भी है, इसलिए आप लोग अच्छे से देखकर जो हमारा ओरिजिनल Telegram Channel है उसी में ज्वाइन करिएगा, जहां पर आपके लिए सब कुछ फ्री है। अब चलिए गाइज, इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। आ, सबसे पहले यहाँ पर हम तस्मेनिया टीम के बारे में बात करेंगे, उससे पहले पिच के बारे में बता देता हूँ। तो गाइस, पिच को आप न्यूट्रल ही मान के चलिए। जिस मैच की जिस जिस वीडियो में मैं आपको पिच के बारे में डिटेल में नहीं बताता हूँ, आप उसको न्यूट्रल ही मान के चलिएगा, ठीक है। ये बात का आप हमेशा ध्यान रखिए। मैं ज़्यादा फोकस यहाँ पर प्लेयर्स पर करता हूँ गाइस, पिच से ज़्यादा, क्योंकि ये डोमेस्टिक मैचेस हैं तो पिच को हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। वो यहाँ पर जो इंटरनेशनल मैचेस हैं उन मैचेस में ही पिच के बारे में हम अच्छे से जान पाते हैं, ठीक है। इसलिए मैं पिच रिपोर्ट आपको नहीं बताता, ठीक है। तो आप इसको इग्नोर करिएगा। पिच से ज़्यादा जो मैं आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन दूंगा वीडियो में स्टैट्स के साथ प्लेयर्स का, उस पर फोकस करिएगा। तो सबसे पहले तस्मेनिया टीम पर आते हैं। तो तस्मेनिया की टीम अभी तक तीन मैच में से एक मैच मात्र जीती है और दो मैच हारी है, तो इनका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं आ रहा है। और ये इनका गाइस प्लेइंग इलेवन खेल रहा है, ठीक है। लास्ट मैच में ये प्लेइंग इलेवन खेला था। मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है, इनके एक बहुत अच्छे प्लेयर है जैक डूरन। लास्ट सीजन उन्होंने मुझे बहुत जिताया था, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, फर्स्ट क्लास में भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, टेक्निक वाइज बहुत सॉलिड है, लेकिन टीम इनको क्यों नहीं खिला रही है मुझे पता नहीं, ठीक है। हमेशा ये बेंच पर रहता है, अभी तक मौका नहीं मिला है, मेरे हिसाब से इनको मिलना चाहिए। अब देखते हैं टीम क्या करती है। बाकी गाइज यहाँ पर नील स्मिथ भी है, ठीक है, उनके मुझे खेलने के कम चांस लग रहे हैं। मैरीडिथ इंजर्ड हो गए थे सेकंड मैच में, जिसके चलते वो थर्ड मैच नहीं खेले, तो अभी मुझे कंफर्म नहीं पता, अगर वो अवेलेबल होंगे तो वो खेल भी सकते हैं। बाकी वेड के ना के बराबर के खेलने के चांसेस है, ठीक है, तो आप उनको इग्नोर ही करिएगा। तो गाइज इनके लिए सैलेब जुएल इनके विकेट कीपर ओपनिंग करें जैक वेथरल्ड के साथ। वन डाउन आ रहे चार्ली वकीम, टू डाउन पर जॉर्डन सिल्क इनके कैप्टन, थ्री डाउन पर मैकलिस्टर राइट, फोर डाउन पर यहाँ पर वेबस्टर इनके सबसे मेन प्लेयर, फाइव डाउन पर मिचेल ओवन, सिक्स डाउन पर ब्रैडले हॉप और फिर इनके तीन बॉलर हैं Patrick Dulay leg spinner, Sam Redfern left arm fast और Willie Stanlake right arm fast, ठीक है। तो ये इनकी प्लेइंग इलेवन खेल रही है, काफ़ी अच्छी बैलेंस टीम है वैसे तो, बस परफॉर्मेंस नहीं आया, ठीक है। अगर आप देखेंगे सबसे पहले बैटिंग में तो सैलेब ज्वेल अभी तक एक 90 रन की अच्छी पारी खेल पाए हैं। जैक वेदरल 28, 35 दो मैच में स्टार्ट मिला, कन्वर्ट नहीं कर पाए। चार्ली वकीम एक ही मैच खेले जिसमें 48, ठीक है। जॉर्डन सिल्क तीन यहाँ पर दो मैच में ठंडे रहे, लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेले 160 16 किए, ठीक है। बाकी मैकलिस्टर राइट भी एक ही मैच में अच्छा खेले 51। वेबस्टर इनके लिए सबसे अच्छा खेले 83, 65, 42 तीनों मैच में कामयाब रहे बैटिंग से। साथ में अभी तक 16 ओवर की बॉलिंग की है तीनों मैचेस में और तीन विकेट भी मिला है। तो ये इस टीम के सबसे मेन प्लेयर है, ऑलरेडी मैंने बोला। बाकी मिचेल ओवन बैटिंग से तो कुछ खास नहीं, लेकिन बॉलिंग ठीक की है। अठारह ओवर की बॉलिंग में अभी तक चार विकेट है इनके पास। ब्रैडले वे होप सात ओवर की बॉलिंग की है, विकेट नहीं मिला, बैटिंग से भी कुछ खास नहीं कर पाए हैं। पैट्रिक डुले यहाँ पर एक मैच में अच्छा खेले, थर्टी नाइन रन किए, साथ में छब्बीस ओवर की बॉलिंग में इनके पास तीन विकेट है। रैनवर्ड का देखेंगे पंद्रह ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है और स्टैनली के पास छब्बीस ओवर की बॉलिंग में पाँच विकेट है, ठीक है। तो ये इनका तीनों मैचेस का लेखा जोखा है, यानी कि बैटिंग और बॉलिंग का परफॉर्मेंस। अब आ जाते हैं गाइस हम इनके प्लेयर्स के लास्ट सीजन के स्टैट्स पर। तो ये आप तस्मेनिया के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख रहे हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो यहाँ पर रन्स में सबसे ऊपर आपको देखेंगे जैक डूरन, लास्ट सीजन के टॉप रन स्कोरर थे, बहुत अच्छा खेले थे। इसलिए मैंने पहले बोला गाइस टीम इनको पता नहीं क्यों नहीं खिला रही है, अगर बाई चांस ये खेल गए तो ये कमाल के गेम चेंजर बन जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इनका। बाकी फिर सैलेब ज्वेल का नाम आता है, जॉर्डन सिल्क का, ठीक है, वेबस्टर का एंड राइट का। विकेट्स में मैरीडिथ इनके टॉप विकेट टेकर थे, फिर जैक्सन बर्ड का नाम आता है और फिर वेबस्टर का, ठीक है। तो ये इनका लास्ट सीजन का स्टैट्स था। अब एक बार इस टीम से मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूँ। तो इनके लिए गाइस जो मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं उनमें आते हैं सैलेब ज्वेल, जॉर्डन सिल्क, उसके अलावा वेबस्टर और यहाँ पर स्टैनली, ठीक है। ये मेरे हिसाब से ये चार इनके कुछ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। बाकी इनके अलावा भी गाइस आप यहाँ पर मिचेल ओवन डिसेंट प्लेयर है, पैट्रिक डुले डिसेंट है और रेनबर्ड डिसेंट है, ठीक है। तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन जो चार मैंने बताया प्लेयर्स वो इनके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आप उन पर स्पेशल फोकस करिएगा। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम क्वींसलैंड पर आते हैं। तो इनका भी परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है। अभी तक चार मैचेस में से ये भी मात्र एक मैच जीती है, दो मैच हारी है और एक मैच इनका नो रिजल्ट में रहा है, ठीक है। और इनका ये प्लेइंग इलेवन खेल रहा है। और अगेन मुझे इनका भी एक, एक यहाँ पर एक बात समझ नहीं आ रही है गाइस, इनके पास एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर है जेम्स बेजली, जो कि जिनको ये टीम नहीं खिला रही है, पता नहीं क्यों। लास्ट मैच में मुझे लगा था ये खेलेंगे, मैंने प्लेइंग इलेवन में भी इंक्लूड किया था, लेकिन टीम ने यहाँ पर जैक क्लैटन को खिला लिया, ठीक है। अब मुझे न, मुझे नहीं पता ये टीम क्यों नहीं बैजले को खिला रही है, बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, आपने इनको बिग बैश लीग में भी काफ़ी अच्छा करते देखा होगा। तो ये अगर खेलते हैं गाइस तो ये एक और गेम चेंजर बन सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर स्टैकिटी, नीशर और ख्वाजा, इनका कुछ भी न्यूज़ नहीं है कि ये अवेलेबल है या नहीं खेलने के लिए, ठीक है। तो अभी मैं इनके बारे में कुछ भी नहीं बता सकता। बाकी ये इनका लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन खेला था, इनके लिए बेन मैकडॉर्मेंट ओपनिंग करने आए थे हेजलेट के साथ, वन डाउन आए थे मैट रेंसो, टू डाउन पर जैक क्लेयरटन, थ्री डाउन पर मैक्स ब्राइन, फोर डाउन पर जिमी पीटरसन इनके कैप्टन और विकेट कीपर, फाइव डाउन पर जैक विल्डरमथ, और फिर यहाँ पर चार बॉलर इनके संधू, गर्थी, रिचर्डसन एंड कुन्हेमन, ठीक है। ये प्लेइंग इलेवन इनका लास्ट मैच में खेला था। अब अगर यहाँ पर चारों मैचेस के परफॉर्मेंस पर फोकस करेंगे तो एक मैच तो गाइस इनका अबॉन्डेड ही हुआ था, तो तीन मैच का परफॉर्मेंस है। तो उसमें मैकडॉर्मेट अच्छा खेले 52, 25, 86, वैसे भी काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर और अच्छा खेले। हैजलेट 36, 58, दो इनिंग ये भी अच्छा खेले। रेंसो लास्ट मैच फाइनली अच्छा किए, ठीक है। और मैं इनको हर मैच में वैसे बैक करता हूँ गाइस, बहुत अच्छे प्लेयर है, एक सौ दो रन किए लास्ट मैच में। बॉलिंग भी करते, तेरह ओवर अभी तक डाला है तीन मैचेस में, लेकिन विकेट नहीं ले पाए, ठीक है। बाकी क्लैटन एक ही मैच के लिए जिसमें नौ, ब्राइन भी दो मैच ठीक खेले, forty two and sixty two. Jimmy Peirson कुछ खास नहीं कर पाए, वैसे प्लेयर ठीक है। विल्डरमत ने बॉलिंग अच्छी कराई है, उन्नीस ओवर की बॉलिंग में अभी तक पाँच विकेट है इनके पास दो मैचेस में। बैटिंग से अच्छा नहीं कर पाए लेकिन रन्स भी करना जानते हैं, ठीक है। बाकी संधू का देखेंगे तो तेईस ओवर की बॉलिंग में इनके पास चार विकेट है, साथ में कुछ हिट्टे भी लगा लगा लेते हैं। एक मैच में फोर्टी सिक्स not out की काफ़ी अच्छी पारी खेली। वहीं गथरी के पास सत्रह ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है, रिचर्डसन के पास छब्बीस ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है, ये अपने पोटेंशियल के हिसाब से अच्छी बॉलिंग नहीं कर पाए हैं। वहीं कुन्हेमैन के पास तीस ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है, ठीक है। तो ये इनका चारों मैचेस का लेखा जोखा रहा है। अब आ जाते हैं गाइस इनके प्लेयर्स के लास्ट सीजन के स्टैट्स पर। तो ये आप देख रहे हैं क्वींसलैंड के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का स्टैट्स। सबसे पहले रन्स में देखेंगे तो इनके top run scorer last season के ब्रायन थे, फिर रेंसो का नाम आता है, फिर हैजलेट का, फिर मैकडॉर्मेट का, फिर पीटरसन का और फिर ख्वाजा का। विकेट्स में नीसा टॉप विकेट टेकर थे, फिर संधू का नाम आता है और फिर स्टैकिटी का, ठीक है। तो ये गाइस आपने क्वींसलैंड के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लिया। अब इस टीम से भी मैं आपको कुछ जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं उनके बारे में बता देता हूँ। तो इनके लिए मेरे हिसाब से McDermott, Sam Heazlett, Matt Renshaw, उसके अलावा guys Jack Wildermuth, Gurinder Sandhu and Kane Richardson, ये यहाँ पर छह प्लेयर्स इनके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकते हैं जिन पर आप स्पेशल फोकस कर सकते हैं। बाकी इनके अलावा गाइस कुन्हेमैन डिसेंट रहेंगे, ठीक है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इवन यहाँ पर जिमी पीटरसन भी डिसेंट ट्राई रह सकते हैं। जिमी पीटरसन को मैं ज़्यादा वैसे ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूँगा, ठीक है, क्योंकि स्मॉल लीग में उनको बहुत कम ही लोग लेकर आएंगे। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा, स्टैट्स, क्या प्लेइंग इलेवन खेल सकता है, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स, जो भी मुझे बताना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया। तो अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी ड्रीम इलेवन की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं गाइस, जहां पर आपको तीन प्लेयर खेलते दिख रहे हैं। बेन मैकडॉर्मेट जो कि ओपनिंग बार आ रहे हैं, साथ में यहाँ पर काफ़ी अच्छा भी खेल रहे हैं गाइस, बहुत कंसिस्टेंट बैटर है, ठीक है। और उसके अलावा सैलेब जुएल, ये भी काफ़ी अच्छे यंग टैलेंटेड प्लेयर हैं उभरते हुए, ये भी कंसिस्टेंट रहते हैं नॉर्मली, ये भी ओपनिंग कर रहे हैं, साथ में विकेट कीपिंग भी। पीटरसन थोड़े नीचे आ रहे हैं फोर डाउन पर और इनको इनका फॉर्म भी कुछ खास नहीं चल रहा है, तो इनको मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूंगा। स्मॉल लीग में मैकडॉर्मेट जुएल दोनों बेस्ट है, तो आप दोनों को लेकर जाइए तो आपके लिए बेटर रहेगा। बाकी गाइस जैक डूरन अगर खेल गए तो ऑलरेडी बताया गेम चेंजर पिक बन सकते हैं, बहुत अच्छे कंसिस्टेंट बैटर है, लास्ट ईयर भी बहुत अच्छा खेले थे, तो इनका ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी वेट के खेलने के ना के बराबर चांसेस है।
अब आ जाते हैं बैटर सेक्शन पर गाइस, जहां पर अभी ख्वाजा नहीं खेल रहे, बाई चांस खेलते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाएंगे और हमें लेना भी पड़ेगा गाइस, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। बाकी वेदरल है डिसेंट प्लेयर, थोड़े इनकंसिस्टेंट मुझे लगते हैं, इसलिए मैं ज़्यादातर मैचेस में नहीं लेता हूँ, लेकिन आप ले सकते हैं गाइस, ओपनिंग पर आपको मिल जाएंगे, खराब प्लेयर नहीं है, काफ़ी एक्सपीरियंस वाले हैं। बाकी जॉर्डन सिल्क है, ये प्लेयर मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं क्योंकि ये कमाल के फील्डर भी है, ठीक है, और साथ में अच्छे रन्स भी करते हैं, कंसिस्टेंट भी रहते हैं, तो इनको मैं टीम में लेके जाऊँगा। चार्ली वकीम यंग प्लेयर है, लास्ट मैच अच्छा खेले वैसे, लेकिन फिर भी मैं अभी ज़्यादा नहीं सजेस्ट करूँगा, ग्रैंड लीग एक आध टीम में ले सकते हैं। मैकलिस्टर राइट को भी नहीं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा, वैसे यंग प्लेयर ठीक है। मैक्स ब्रांड को ले सकते हैं गाइस, दो इनिंग अच्छा खेले, ठीक है, ये आपके डिफरेंशियल में आ जाएंगे, ग्रैंड लीग में मस्ट ट्राई रहेंगे, इवन स्मॉल लीग में भी ले सकते हैं। मैं स्मॉल लीग में हैजलेट को ले रहा हूँ, ये भी मुझे काफ़ी कंसिस्टेंट लगते हैं, टैलेंटेड भी है और टेक्निक वाइज बहुत सॉलिड प्लेयर है, तो मैं इनको लेके जा रहा हूँ, ओपनिंग पर आएंगे, दो इनिंग अच्छा खेलें। बाकी जैक क्लेटन को नहीं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा, ब्रैडले होप को भी ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, और कुछ ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर एक वेदरल को आप ले सकते हैं स्मॉल लीग में, ठीक है। बाकी डिफरेंशियल में मैक्स ब्राइंट आ जाएंगे, जिनको ग्रैंड लीग टीम में आपको मस्ट ट्राई करना है, और वहीं राइट और वकीम, इन दोनों को आप एक आध ग्रैंड लीग टीम में लीजिएगा, ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना है। अब आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर मुझे टीम में रनसो चाहिए हंड्रेड परसेंट। लास्ट मैच भी मैंने बैक किया था जब दो मैच ये फ्लॉप गए थे गाइस, नॉर्मली काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर है, ठीक है, टेक्निक भी, टेक्निक वाइज भी काफ़ी सॉलिड है, और ये ऑस्ट्रेलिया के लिए ओपनिंग भी कर चुके हैं टेस्ट मैचेस में काफ़ी सालों पहले, ठीक है। और जहाँ तक मैं सही हूँ तो ये इंडिया के खिलाफ सेंचुरी भी मार चुके हैं गाइस, ठीक है, तो काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, तो मैं इनको टीम में जरूर लूँगा, साथ में कुछ बॉलिंग भी करते हैं। वेबस्टर यहाँ पर तस्मेनिया का सबसे मेन प्लेयर है, बैटिंग से तीनों मैच में अच्छा किया, साथ में बॉलिंग से भी विकेटें लेके जा रहे हैं, ठीक है, तो इनको लेना बनता है। विल्डरमथ एक और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर, बैटिंग से भले अभी तक दो मैच फ्लॉप रहे लेकिन बॉलिंग से पांच विकेटें ऑलरेडी निकाली है, ठीक है, और ये बैटिंग से भी अच्छा करना जानते हैं, ठीक है, तो मैं इनको भी जरूर लूँगा। बाकी मिचेल ओवन, ओवन ये भी डिसेंट ऑलराउंडर है, फाइव डाउन पर आ रहे हैं, कुछ रन्स कर सकते हैं और सात से आठ ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो मैं इनको भी टीम में लेकर सेफ ही जा रहा हूँ गाइस, ठीक है, क्योंकि दोनों तरीके से दोनों तरीके से ये भी पॉइंट्स ले सकते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से, इसलिए मैं इनको लेके जा रहा हूँ। बाकी बैजले अगर खेलते हैं तो ये कमाल के गेम चेंजर बन जाएंगे, ऑलरेडी बताया बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, रिसेंट टाइम में काफ़ी डेवलप किया इन्होंने अपना क्रिकेट, ठीक है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा इनका। बाकी प्लेयर के खेलने के बहुत कम चांसेस है। अब आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन पर गाइस, जहां पर अगर स्टैकिटी अवेलेबल होते हैं तो ये कमाल के फिर आपके लिए पिक बन जाएंगे, और मेरे हिसाब से तो मस्ट हैव ही बन जाएंगे, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, इनको आपने बिग बैश लीग में बहुत अच्छे करते, बहुत अच्छा भी करते देखा होगा, पेस एंड बाउंस काफ़ी अच्छा है इनके पास गाइस, ठीक है, तो अगर खेल गए स्टैकिटी तो हम उनको टीम में जरूर लेंगे, ठीक है। बाकी अभी के लिए कुनेमैन खेल रहे हैं, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, रिसेंट में ऑस्ट्रेलिया के लिए भी खेले, अच्छे बॉलर हैं, विकेटें भी लेते हैं, तो आप इनको टीम में डेफिनेटली ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी नीचे से यहाँ पर संधू को मैं टीम में जरूर लूँगा जो कि सिक्स डाउन पर कुछ रन्स भी कर लेते हैं और यहाँ पर विकेट टेकर है गाइस, हार्ड हिटिंग बॉलिंग कराते हैं। और वहीं पर Sam Redfern left arm fast है, डिफरेंशियल में आ जाएंगे। स्टैनलेक को मैं अभी लेके जा रहा हूँ, ठीक है, ये भी विकेट जेन्युइन विकेट टेकर है और इनके पास पेस बाउंस सब कुछ अच्छा है और इन कंडीशन में यहाँ पर इनको काफ़ी हेल्प मिलता है, तो मैं इनको भी लेके जा रहा हूँ। साथ में फाइनल प्लेयर मैं केन रिचर्डसन को ले रहा हूँ, काफ़ी कमाल के फास्ट बॉलर हैं, डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स में भी खेलने का एक्सपीरियंस है, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी काफ़ी खेल चुके हैं, अभी तक उतने अच्छे फॉर्म में नहीं दिखे, लेकिन फिर भी गाइस प्लेयर में कोई कमी नहीं है, तो मैं इनको जरूर लूँगा टीम में। बाकी यहाँ पर एक एक प्लेयर जो और है कमाल का गेम चेंजर बन सकता है, पैट्रिक डूले, काफ़ी कमाल का उभरते हुआ उभरता हुआ गाइस ये लेग स्पिनर है, बहुत यंग एज है अभी, ठीक है, आप ज़्यादा नहीं जानते होंगे इनके बारे में, कुछ रन्स भी कर सकते हैं, तो ये एक कमाल के गेम चेंजर है, ठीक है। इनको मुझे टीम में लेने का मन है और अगर मैं किसी तरीके से एडजस्ट कर पाया तो इनको मैं टीम में लेने की ट्राई करूँगा, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी गथरे भी है, ठीक, decent fast bowler, grand league के एक टीम में ट्राइबल रहेंगे, लेकिन मैं स्पेशल फोकस आपको डूले पर करने को कहूँगा और किसी प्लेयर के ज़्यादा के यहाँ पर खेलने के चांसेस है नहीं, ठीक है। आप कुन्हेमैन को डेफिनेटली लेना हो तो आप ले सकते हैं, ठीक है, वो ख़राब ऑप्शन नहीं रहेंगे। तो गाइज ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। अगर मैं सीवीसी के बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए जो मुझे बेस्ट ऑप्शन दिख रहे हैं उनमें आते हैं वेबस्टर, उसके अलावा गाइज यहाँ पर रेंसो, जैक वेल्डरमथ एंड यहाँ पर गाइज मैकडॉर्मेट। ये चार मुझे सबसे बेस्ट सीवीसी के ऑप्शन लग रहे हैं। अगर आप इनमें से अपना सीवीसी करेंगे तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेटर रहेगा। बाकी अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं अभी के लिए कैप्टनसी तो वेबस्टर को ही देने वाला हूँ। वाइस कैप्टनसी काफ़ी सोच रहा था रेंसो और विल्डरमथ में, आप चाहें तो रेंसो को भी कर सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रहे, वही विल्डरमथ पूरे दस ओवर डाल रहे, साथ में फाइव डाउन पर रन्स भी कर रहे हैं, तो मैं उनके साथ यहाँ पर एज अ वीसी जा रहा हूँ, ठीक है। आप चाहें तो रेंसो के साथ भी एज अ वीसी जा सकते हैं, इवन मैकडॉर्मेट मैकडॉर्मेट भी खराब वीसी के ऑप्शन नहीं रहेंगे गाइस, ठीक है। वहीं ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग टीम में आपके पास यहाँ पर एक सैलेब जुएल अच्छे सीवीसी का ऑप्शन रहेंगे और दूसरे गाइज यहाँ पर मिचेल ओवेन, ठीक है, इन दोनों को आप ग्रैंड लीग में सीवीसी कर सकते हैं। तो गाइज ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो एक बार फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ आपको, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको फाइनल टीम अपडेट दे दूंगा। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको पसंद भी आई होगी। अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए भी किए बिना भी ना जाए। बाकी बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।